अ यहां धो टोपिक पढ़ने जा रहें एक है एक्योक्तर्मिक रेक्शन और इड़। आ ऐसी केमिकल रेक्शन होती है दो उसमें हीट निकले जैसे जब हम पानी के अंदर चुना पत्थर को डालते हैं तो क्या होता है reaction होती है और जो system होता है वो- गर्म हो जाता है क्योंकि उसमें heat निकलती है ऐसी reactions क्या कहलाती है exotermic reactions क्या होती है endothermic reactions ऐसी reaction क्यों क्यों है start करने के लिए heat देनी पड़ी है जिसे खाना पकाने खाना पकाने के लिए हमें क्या करना हो WITH the evolution of heat हीट निकलती है, carbon and oxygen की reaction कराए जाती है तो 92 calorie joule energy निकलती है, carbon dioxide के बना जाती है, endothermic reaction, endothermic reaction is one which takes place with absorption of heat, heat देनी पड़ भी है, जब nitrogen and oxygen से पी खिरिया करके nitrous oxide बना जाता है, तो 43.2 calorie energy देनी होती है, तब जाकर के reaction complete होती है